नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ भिंडी dahi tadka। अब ये इतनी गज़ब की लगती है ना, भिंडी एक ऐसी सब्जी है जिसे हम किसी भी तरह से बनाए ना वो हमें अच्छी लगती है, पर ये भिंडी dahi tadka बना के देखिए, सच में आपको मज़ा आ जाएगा खाकर। रोटी के साथ, पराठे के साथ, बाजरे की रोटी के साथ, सबके साथ बढ़िया लगती है। 200 ग्राम भिंडी को पानी से अच्छे से वॉश करके साफ़ कपड़े से पोंछकर ऊपर नीचे से थोड़ा सा काट कर गोल गोल टुकड़ों में काट लेना है। गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दें, एक चम्मच तेल डालें, जैसे ये गर्म हो जाए तो आधी छोटी चम्मच राई, चुटकी भर हींग। इसी के साथ इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पाँच से छः लहसुन की कलियों को छीलकर काट कर डाल दिया है, पाँच से छः कड़ी पत्ते, एक बारीक कटी हरी मिर्ची। सभी चीज़ों को एक से दो मिनट के लिए भून लेना है ताकि लहसुन अच्छे से भुन जाए और हरी मिर्ची भी। उसके बाद ये कटी हुई भिंडी के टुकड़े डाल देने हैं। देखिए, भिंडी के टुकड़े डालने के बाद इसे आपको ढककर नहीं पकाना है, इसे आपको खुला ही इसी तरह से लगातार चलाते रहना है और लगभग इसे आपको पाँच से छः मिनट के लिए इसी तरह से तेज़ आंच पर पकाना है। भिंडी जो है ये एक ऐसी सब्जी है जो फटाफट से पक जाती है, तो इसे ढककर मत पकाना क्योंकि ये dahi tadka है ना, तो इसे हम हल्का सा क्रंची रखेंगे। देखिए, अच्छे से भूनने के बाद इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इसे और अच्छे से मिलाते जाए और पकाते जाए। बस इसी तरह से आप पकाते जाएंगे ना, भिंडी अच्छे से गल जाएगी और हल्की सी क्रंची रहेगी, जो हमें वैसे ही चाहिए। लगभग पाँच से छः मिनट हो चुके, कुछ इस तरह से हो गई है भिंडी, तो गैस को बंद कर लेंगे। यहाँ पर मैंने ले ली है 400 ग्राम दही। ये घर की जमाई हुई ताज़ी दही है, आप चाहे तो मार्केट की भी ले सकते हैं। ये मैंने बाउल में निकाल ली है। अब इसके अंदर ये जो सारी भिंडी है ना, जो हमने भून के रखी थी, वो डाल दीजिए और बस इसे अच्छे से मिला लीजिए। आपको देखने में ये थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा अगर आपने इस तरीके से खाना नहीं खाया होगा तो, पर एक बार ये आप dahi tadka तो बनाते रहते हैं, एक बार ये भिंडी dahi tadka बना के देखिए, सच बता रही हूँ आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। आटे की फुली फुली पूरियों के साथ लें या पराठे के साथ या रोटी के साथ या ख़ास करके बाजरे की रोटी के साथ लीजिए, सच बता रही हूँ मज़ा ही आ जाएगा इसे खाकर। इतनी ये स्वाद वाली लगती है ना dahi tadka, एकदम मज़ेदार। तो इसे घर पर ज़रूर बनाएं, ट्राई कीजिए, खाइए, बच्चों को खिलाइए, आप भी खाइए। और हाँ, यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.